डीएलएड पास को ही प्राथमिक शिक्षक के योग्य मानने संबंधी supreme court के फैसले के बाद दुविधा। शिक्षक नियुक्ति परीक्षा के चार लाख आवेदकों की उम्मीदवारी पर संशय, परीक्षा दे सकेंगे या नहीं, इस पर अब तक कोई स्थिति स्पष्ट नहीं। एजुकेशन रिपोर्टर घटना supreme court ने शुक्रवार को एक फैसले में कहा है कि प्राथमिक शिक्षकों के लिए डीएलएड उत्तीर्ण अभ्यर्थी योग्य हैं, जबकि बीएड शिक्षकों को इसके लिए योग्य नहीं माना गया है। इस निर्णय का असर न सिर्फ राजस्थान में शिक्षक नियुक्ति पर पड़ेगा, बल्कि देशभर में इसका असर होगा। supreme court का यह फैसला ऐसे समय में आया है जब राज्य में बिहार लोक सेवा आयोग बीपीएससी के द्वारा एक दशमलव सात शून्य लाख शिक्षकों की भर्ती के लिए 24 अगस्त से शिक्षक नियुक्ति परीक्षा होने जा रही है। बीएड उत्तीर्ण या बीएड अपीयरिंग ऐसे चार पाँच लाख अभ्यर्थी हैं जिन्होंने कक्षा एक से पाँच प्राथमिक के शिक्षक की नियुक्ति के लिए आवेदन किया है और वे डीएलएड पास भी नहीं हैं। अब इन अभ्यर्थियों के समक्ष संशय की भी स्थिति बन गई है कि supreme court के इस निर्णय का असर उनकी उम्मीदवारी पर किस प्रकार से पड़ने वाला है। क्या इस परीक्षा को देने का अब कोई फायदा भी है या नहीं? बीपीएससी का क्या रुख होगा? सात लाख आवेदन प्राथमिक के लिए, कुल आठ लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है, जिनमें से सात लाख सिर्फ प्राथमिक के लिए हैं। एक लाख चार हजार माध्यमिक व उच्च माध्यमिक के लिए आवेदन आए हैं। माध्यमिक नौवीं दसवीं के लिए बत्तीस हजार नौ सौ सोलह सीटों के लिए चौंसठ हजार आवेदन आए हैं। उच्च माध्यमिक की सत्तावन हजार छह सौ दो सीटों के लिए चालीस हजार आवेदन आए हैं। प्रारंभिक शिक्षकों के कुल उन्यासी हजार नौ सौ तैंतालीस सीटों के लिए करीब सात लाख से अधिक आवेदन आए हैं। माध्यमिक व उच्च माध्यमिक अभ्यर्थियों में ज्यादातर ने प्राथमिक के लिए भी आवेदन किया है। राष्ट्रीय छात्र एकता मंच के अध्यक्ष व बीपीएससी परीक्षार्थियों के हक में लड़ाई लड़ने supreme court के निर्णय के बाद बीएड उत्तीर्ण अभ्यर्थी अब प्राथमिक शिक्षक नहीं बन सकेंगे, ये स्पष्ट है। कोर्ट के वर्डिक्ट के बाद अब एनसीटीई की गाइडलाइन पर सब कुछ निर्भर करता है। उसकी गाइडलाइन के अनुसार सरकार भी कुछ निर्णय लेगी। फिलहाल तो छात्रों के लिए वेट एंड वॉच की स्थिति है। प्रो आशुतोष कुमार, प्राचार्य, पटना ट्रेनिंग कॉलेज, पटना विश्वविद्यालय वाले छात्र नेता दिलीप कुमार कहते हैं कि ऐसे अभ्यर्थी अब ब्रिज कोर्स भी करते हैं तो कोई फायदा नहीं होगा। ये छात्र अभी संशय में हैं और कुछ भी स्पष्ट नहीं है। बीपीएससी से अभ्यर्थियों ने जब संपर्क किया तो वहां अधिकारियों का कहना है कि जो सरकार का निर्देश आएगा बीपीएससी उसे फॉलो करेगा। बीपीएससी ने अब तक इस संबंध में कोई गाइडलाइन जारी नहीं की है।